क्वेश्चन आपकी बुक का थर्ड क्वेश्चन है कि अगर x बराबर u square minus v square है, y बराबर u plus we है, तो कह रहे हैं जैकोबियन फाइंड करिए एक्स वाई का। देखिए ये अंडरस्टूड है कि चूंकि x u और v के टर्म में लिखा हुआ है, y u और v के टर्म में लिखा है, तो x is the function of u and v and y is also function of u u and v। तो जैकोबियन एक्स वाई अगर निकालना है तो किसके रेस्पेक्ट में निकालना पड़ेगा, वो you we के रेस्पेक्ट में निकालना पड़ेगा, ये हमको मालूम है। यानी इसको कैसे लिखा जाएगा, del x y upon del u v। इसको कैसे लिखा जाएगा, determinant del u upon sorry del x upon del u, del x upon del v, del y upon del u, del y upon del v। अब इसको अगर हम सॉल्व करें तो x को u के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल कितना आएगा, क्योंकि पार्शियल डेरिवेटिव आप जानते हैं जब करते हैं तो अन्य फंक्शन कांस्टेंट हो जाते हैं, तो u के रेस्पेक्ट में आएगा टू you, we के रेस्पेक्ट में आएगा माइनस का टू we, y को u के रेस्पेक्ट करेंगे तो वन आएगा और इसको करेंगे तो वन आएगा। सिंपल एक्सपेंड कर दीजिएगा तो क्या आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो two u minus minus plus two v, तो your answer will be two u plus v। अब बहुत ज़्यादा हो तो ये आंसर टू वाई हो गया, नहीं लिखा नहीं जाएगा वाला की बात है, लेकिन ये आपका ऐसे लिख करके आ भी सकता है, ठीक है। तो ये एक छोटा सा क्वेश्चन है। अब इसमें टफ क्या है, टफ ये है कि स्टूडेंट को ये नहीं याद रहता है कि तो जे एक्स वाई होता क्या है, पढ़ा ही नहीं उन्होंने उन्होंने क्योंकि वो तो तब पढ़ेंगे जब एग्जामिनेशन होगा कल, आज पढ़ लेंगे सब, उसमें क्या दिक्कतें हैं। बारह चैप्टर तो हैं किताब में, बारह चैप्टर हैं, हर एक चैप्टर में आठ दस टॉपिक होंगे, एक सौ बीस टॉपिक होंगे, और एक मिनट में एक टॉपिक पढ़ लेंगे, एक सौ बीस मिनट दो घंटे में तैयार, ऐसा नहीं होता है। और ये चीज़ उनको नहीं आती, ठीक है। एक क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं, और क्वेश्चन लगाते वक्त नींद भी आती लोगों को, ये भी दिक्कत है। क्वेश्चन लगाते वक्त स्टूडेंट को नींद आती है ना बहुत ज़्यादा। अब थोड़ा सा एक टफ क्वेश्चन उठाते हैं। ये फिफ्थ क्वेश्चन आपके बुक का है। X is equal to sine phi under root one minus c square sine square phi and y is equal to sine theta है बाहर, sine theta cos theta into cos phi। तो यहां पर इन्होंने वैल्यू निकलवाई है लेकिन प्रूफ दिया हुआ है। ये कह रहे हैं कि आप निकालिए कि del x y upon del theta phi is equal to, proof ये करना है minus sine phi one minus c square cos square theta plus c square cos square phi upon under root of one minus c square sine square phi. अब इनको मालूम था कि जब इसको हम इस तरीके से प्रूव that करेंगे तो जो हल्के से गड़बड़ सड़बड़ स्टूडेंट होंगे उनको ये आंसर अपने आप वो छोड़ देंगे। इसको फटाफट इसको डेरिवेट करिए और निकालिए वैल्यू। थोड़ा कैमरा साफ कर दें इसका, कैमरा गंदा है इसका। जी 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 प्रूफ ही ऐसा दिया गया है कि जिससे देख करके स्टूडेंट घबरा जाए। देखिए हमको del x upon del theta चाहिए, del y x upon del phi चाहिए, del y upon del theta चाहिए और del y upon del phi चाहिए। तो पहले ऐसा करते हैं, हम हम पहले वैल्यू निकाल लेते हैं या हम यहाँ लिख देते हैं, बात वही है, आप पहले लिख दो इसकी वैल्यू क्या होगी, बाद में निकालो। हम फिलहाल del x upon del theta निकालते हैं। आप जानते हैं थीटा के रिस्पेक्ट में जब इसको पार्शियल डेरिवेटिव निकालोगे तो और फंक्शंस कांस्टेंट होंगे, मतलब फाई will be constant. तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, इसका होगा कॉस थीटा, और ये भाई साहब ऐसे ही लिखे रहेंगे one minus c square sine square phi. और जब आप del x upon del phi करोगे, डिफ्रेंशिएशन बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर हम टी नहीं एज्यूम करेंगे, इसको टी मानेंगे, फिर इसको एक्स मानेंगे, फिर इसको ये करेंगे, कुछ नहीं। जब इसको करेंगे तो आएगा साइन थीटा, ऐसे लिखा रहेगा। इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, one upon two under root one minus c square sine square phi. और जब इसको फाई के रेस्पेक्ट करेंगे तो आएगा माइनस का c square sine square phi का होगा टू साइन फाई और साइन फाई का होगा कॉस फाई। याद आया? <clears throat> ये मल्टीप्लाई में है माइनस, यानी ये थोड़ा सा अगर इसको अमेंड कर दें, ये टू से टू कट जाएगा, ये आ जाएगा माइनस का c square sine theta sine phi cos phi upon under root one minus c square sine square phi. ये वैल्यू निकल आई। हम्म इसको अलग से नोट कर लीजिए, क्योंकि हम जब इसको लिखेंगे ना तो हमें जगह यहाँ नहीं बचेगी, हम लिखें कैसे, बचेगी बचेगी। Del y upon del theta, जब y को थीटा के रेस्पेक्ट में करोगे तो, तो सिंपल सा लिखा हुआ क्या आएगा, माइनस साइन थीटा, नहीं गलती तो नहीं है, चेक कर लीजिएगा, आप जानिए, बोले अच्छा गलती आप करेंगे जाने हम, हाँ तुम ही जानो, इंटू कॉस फाई। और जब del y upon del phi निकालेंगे तो आएगा minus cos theta into sine phi. तो ये तो हमने सब डेरिवेटिव निकाल लिए, ठीक है। अब आपको निकालना क्या है, अब आपको निकालना है del x y upon del theta phi। क्या वैल्यू होती है? Del x upon del theta, del x upon del phi, del y upon del theta, del y upon del phi। ये आपका। अब देखिए जैसे पहले आप ये लिख देते, ये निकालना है, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा देते, बाद में निकालते, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि हमको मालूम है ये वैल्यू निकालनी है। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया जाए। ये समझिए नाइन्टी परसेंट के केस में ये केवल प्रूफ दे करके स्टूडेंट इसको छोड़ देगा, नाइन्टी परसेंट जो हल्का फुल्का पढ़ करके गए हैं एग्जामिनेशन में।
Minus cos theta sine.
क्यों भाई? जब आप फाई के रेस्पेक्ट करोगे तो कॉस थीटा बाहर लिखा रहेगा और साइन कॉस फाई का माइनस साइन फाई हो जाएगा। देखिए del x upon del theta क्या निकला है, ये निकला है cos theta under root one minus c square sine square phi. Del x upon del phi कैमरे में आ जाएगा, चलो भाई तुम थोड़ा सा पूरा बोर्ड कवर करो। Del x upon del phi की वैल्यू क्या आएगी, minus c square sine theta sine phi cos phi upon under root one minus c square sine square phi. Del y upon del theta आएगा minus sine theta cos phi और ये आएगा minus cos theta sine phi. ये आपकी वैल्यू आ गई। अच्छा, मान लीजिए इसके बाद हमको ना आता हो तो हम क्या करेंगे, हम एक्सपेंशन करने का एक ड्रामा करेंगे और एक आध स्टेप के बाद में वही लिख देंगे जो प्रूफ है, ठीक है, और हम समझ जाएंगे कि हमको नंबर मिल जाएंगे, लेकिन एग्जामिनर समझ जाएगा आपने गलती कहाँ की, क्योंकि वो भी प्रोफेसर होगा, वो जानता है। <clears throat> देखो ध्यान से, <clears throat> अब अपने प्रूफ की तरफ हम दिमाग रखेंगे, लेकिन अभी दिमाग रख नहीं रहे हैं। कुछ कॉमन दिख रहा है आपको, इसको ओपन तो हम करेंगे, एक्सपेंड करेंगे, लेकिन कहीं कुछ कॉमन दिख रहा है आपको। डिटर्मिनेंट में कॉमन होता कैसे है, डिटर्मिनेंट में कॉमन कैसे लिया जाता है? एक मैट्रिक्स में कॉमन होता है, एक डिटर्मिनेंट में होता है। तो डिटर्मिनेंट में कॉमन कैसे लिया जाता है बताइए?
अच्छा मॉड लेकर के कॉमन लिया जाता है। देखिए मैट्रिक्स में क्या होता है कि सभी एलिमेंट में जो चीज़ है बाहर निकल के आएगी। इसमें किसी एक रो से या एक कॉलम से निकाल लीजिए आप। देखो इस रो से कुछ कॉमन, इस रो से कुछ कॉमन दिख रहा है, कुछ नहीं कॉमन है, रो से नहीं कॉमन है ना। इस रो से कुछ कॉमन दिख रहा है, नहीं कॉमन दिया है, क्योंकि यहाँ साइन थीटा है, यहाँ कॉस थीटा है। इस कॉलम में कुछ कॉमन है, नहीं है। इस कॉलम में कुछ कॉमन है, यहाँ भी नहीं बोल देते हैं। यहाँ पर आपका साइन फाई कॉमन है, ठीक है, तो हम साइन फाई यहाँ पर कॉमन ले सकते हैं अगले स्टेप में, दिख रहा है ना। अब देखो मैं इसी में कॉमन लेता हूँ, मैं यहाँ से साइन फाई कॉमन ले लेता हूँ और यहाँ से इसको गायब कर देता हूँ। ये आप ना गायब कर देना, पता इरेजर से रब कर दिया उठा करके, ये हमने गायब कर दिया। और कुछ कॉमन दिख रहा है, नहीं। अच्छा दूसरा डिटर्मिनेंट खोलने का तरीका ये होता है कि भाई कुछ जीरो ले आओ, तो जीरो कहाँ यहाँ पाएंगे, अभी जीरो आने का कोई ऐसा कुछ प्राविधान है नहीं। <clears throat> तो आप क्या करें, अब इसको खोल देते हैं, तो ये आएगा आपका साइन फाई। अच्छा साइन फाई लाना भी हमको इसलिए नहीं कि अगर लाना है इसलिए कहते हैं। अच्छा एक चीज़ और है, ये दोनों माइनस है ना, तो निगेटिव कॉमन ले सकते हैं ना, तो निगेटिव भी कॉमन ले लो और ये निगेटिव भी यहाँ से हटा दो, <clears throat> minus sine phi आ गया यहाँ पर। <clears throat> अब इसको ओपन करिए आप, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, cos square theta under root one minus c square sine square phi minus, इसको करेंगे इससे मल्टीप्लाई, माइनस माइनस हो जाएगा यहाँ पर प्लस, और थोड़ी सी हमको जगह चाहिए, इस, इसको हम रब कर देते हैं, तो ये हो जाएगा प्लस, ये आएगा सी स्क्वायर। अब इसका मल्टीप्लाई करोगे तो साइन स्क्वायर थीटा भी आएगा, कॉस स्क्वायर फाई भी आएगा, और upon under root one minus c square sine square phi आएगा। <clears throat> ये कॉमन ले लिया इसमें। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, वो आपको साफ साफ दिख रहा है कि भाई कॉमन लीजिए, यहाँ पर यहाँ से एल सी एम ले लीजिएगा, तो आएगा माइनस साइन फाई, यहाँ हमने एल सी एम ले लिया under root one minus c square sine square phi, इसका मल्टीप्लाई यहाँ से करोगे तो यहाँ आ जाएगा cos square theta one minus c square sine square phi, root हट जाएगा, और plus c square sine square theta into cos square phi. अब इसको आपको चूंकि ट्रिग्नोमेट्री है और ट्रिग्नोमेट्री में कुछ आइडेंटिटीज लगती हैं और उन आइडेंटिटीज की हेल्प से इसको आपको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिएगा। <clears throat> देखिए माइनस का साइन फाई, और अपने प्रूफ को देख देख करके खुश होते जाइए, I have got it अपान, ये लिखा रहेगा कोई बात नहीं। अब हम ब्रैकेट खोलते हैं क्योंकि ये चीज़ जो नहीं वहाँ नहीं आ रही ना, क्या आएगा cos square theta minus c square sine square phi into cos square theta plus c square sine square theta into cos square phi upon, writing समझ में आ रही है ना, अंडर रूट, पूरे नहीं आप राइटिंग समझ में की आदत पड़ गई है, साइन स्क्वायर फाई, नहीं लिख तो साफ रहे। <clears throat> अब आपको क्या दिख रहा है? <clears throat> अभी कुछ आपको नहीं दिख रहा है, चलो नहीं दिख रहा तो दिख नहीं दिख रहा है, कहीं गलती हो गई क्या, क्योंकि ये कॉस स्क्वायर नहीं, चलो देखते हैं, ऊपर रब कर दें थोड़ा सा, अभी प्रूफ तो नहीं रब करेंगे, यहाँ तक सही है ना, लग तो नहीं रहा है, मतलब सही होना चाहिए क्योंकि प्रूफ नहीं आएगा तो दिक्कत आएगी। <clears throat> देखो माइनस का साइन फाई अंदर देखिएगा। अब हमको अपने प्रूफ पे जाना पड़ेगा, हमको अपने प्रूफ पे जाना पड़ेगा, बोले तो जाना पड़ेगा, नहीं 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 हमको देखना पड़ेगा हमको लाना क्या है, क्योंकि मेरा यही आंसर हो गया, हम यहीं पे आंसर को छोड़ सकते थे, लेकिन हम अपने आंसर की तरफ जाएंगे, हम अपने आंसर तरफ ये जाएंगे कि सी स्क्वायर के साथ हमारे साथ कॉस स्क्वायर फाई आ रहा है और सी स्क्वायर के साथ यहाँ भी कॉस स्क्वायर फाई आ रहा है, लेकिन ये साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर नहीं आ रहा है। सी स्क्वायर के साथ कॉस स्क्वायर फाई आ रहा है, सी स्क्वायर के साथ यहाँ पर कॉस स्क्वायर फाई आ रहा है, लेकिन ये साइन स्क्वायर थीटा नहीं आ रहा है। तो क्या करेंगे, we assume sine square theta is equal to one, ऐसा अच्छा <laughs> कहना इसको वन मान लेते हैं और इसमें साइन स्क्वायर फाई को कॉस स्क्वायर थीटा मान लेते हैं और प्रूफ हो जाएगा। जी नहीं, हमको नहीं मालूम कैसे आएगा, हम केवल अपना प्रूफ लाने के लिए कर रहे हैं। Cos square theta minus c square sine square phi into cos square theta plus c square. इस साइन स्क्वायर फाई को हमने कर दिया One minus cos square phi कर दोगे तब तो दिक्कत आ जाएगी। इसको चेंज करेंगे हम, उसको नहीं छेड़ेंगे, सॉरी इसको नहीं छेड़ेंगे। मेथड कोई नहीं, पहले बता दे रहे हैं, ये आपको ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी लगा के वहाँ रिजल्ट पे पहुँचना पड़ेगा। देखो ये माइनस का सी स्क्वायर है, साइन स्क्वायर फाई को लिखे दे रहे हैं one minus cos square phi, इसको नहीं छेड़ने छेड़ेंगे, दिक्कत कर रहा है। और इंटू कॉस स्क्वायर थीटा लिखा रहने दो, और plus c square sine square theta into cos square phi लिख दो, और अपान में जो लिखा वो लिखा रहने दो, under root one minus c square sine square phi. देखते हैं आता ही नहीं आता है। देखो अब हमारे पास एक ही सिस्टम दिया है कि इसको ब्रैकेट को खोल दिया जाए, खोलते हैं। देखो माइनस साइन फाई, जरा इसका न्यूमरेटर देखो, cos square theta minus c square अंदर ले जाओ, ये ले जाओ, c square cos square theta. एक चीज और देखिए आपको, इन दोनों से कॉस स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ये रिजल्ट आ गया आपका, आ गया ना। देखो जब इसको हम चेंज कर रहे थे ना कॉस स्क्वायर फाई में, तो जब ब्रैकेट हम खोल रहे थे तो यहाँ कॉस पावर फोर फाई आ रहा था, जो कि वहीं पर हम रुक गए थे कि भाई हम ये ऐसा नहीं करेंगे। और प्लस इसको इसके साथ ले जाओ, c square cos square phi into cos square theta और plus c square sine square phi into sine square theta into cos square phi. Upon में जो लिखा है, अपान में यहाँ लिखे दे रहे हैं, इतना बड़ा लाइन का है खींचे, under root one minus c square sine square phi, तो आएगा minus sine phi upon under root one minus c square sine square phi. देखो यहां से कॉस स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा, तो वन माइनस सी स्क्वायर आ गया। यहां से क्या कॉमन दिख रहा है, प्लस का सी स्क्वायर कॉमन दिख रहा है, कॉस स्क्वायर फाई कॉमन दिख रहा है, अंदर क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन। तो यही तो रिजल्ट आपको ला रहा है, हेंस प्रूव्ड। और चूंकि प्रूफ हो गया इसलिए वेरी गुड भी लिख दो, अच्छी बात, अच्छी बात है। देखिए इसका कोई मेथड नहीं है, हमारा काम है डेवर एक्स वाई पर डेवर थीटा डेवर फाई को खोलना, उसको एक्सपेंड करना, एक्सपेंड करने के बाद में हमारा जो रिजल्ट ला रहा है, अब चूंकि ट्रिग्नोमेट्री वहां पर है तो ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज लगा करके उसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो लगाइए इस क्वेश्चन को।